राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं आपके लिए लाई हूँ पौष पुत्रदा एकादशी कब है, शुभ मुहूर्त और महत्व क्या है। बंधुओं, यदि आपने Sanskar Ki Baatein चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, अब आप हमारे साथ फेसबुक पर भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। बंधुओं, वीडियो को पूरी सुने। सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय विष्णु भगवान जरूर लिखें। बंधुओं, हिंदू पंचांग के अनुसार हिंदू धर्म में कुल 24 एकादशियां आती हैं। हिंदू पंचांग की 11वीं तिथि को एकादशी कहा जाता है। यह तिथि एक महीने में दो बार आती है, एक पूर्णिमा के बाद अर्थात कृष्ण पक्ष की और एक शुक्ल पक्ष की एकादशी जो कि अमावस्या के बाद आती है। बंधुओं, हिंदू पंचांग के अनुसार अमावस्या के बाद आने वाली पौष महीने की जो एकादशी होती है उसे पुत्रदा एकादशी कहते हैं। बंधुओं, यह एकादशी पौष माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को आती है। हिंदू धर्म में पौष पुत्रदा एकादशी की मान्यता बहुत अधिक है। इस वर्ष पुत्रदा एकादशी 24 जनवरी को है। बंधुओं, कहा जाता है जो भी इस व्रत को करता है उसे संतान की प्राप्ति होती है। जिन मनुष्यों के यहाँ संतान की कमी है अर्थात संतान होने में देरी हो रही है, वे सभी मनुष्य पुत्रदा एकादशी का व्रत अवश्य करें। यदि वे पुत्रदा एकादशी का व्रत करते हैं, भगवान विष्णु की कृपा से, एकादशी माता की कृपा से होगी ही होगी। परंतु बंधुओं, व्रत को पूर्ण श्रद्धा के साथ नियम के अनुसार ही करना। बंधुओं, पुत्रदा एकादशी का शुभ मुहूर्त एकादशी तिथि आरंभ जनवरी 23 शनिवार को रात आठ बजकर छप्पन मिनट पर आरंभ हो जाएगी। एकादशी तिथि की समाप्ति 24 जनवरी रविवार रात दस बजकर सतवंजा मिनट पर है। बंधुओं, व्रत का पारण 25 जनवरी सोमवार सुबह सात बजकर तेरह मिनट से सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट तक है। बंधुओं, द्वादशी समाप्त होने का समय 26 जनवरी मंगलवार रात को बारह बजकर चौबीस मिनट है। बंधुओं, अब मैं आपको बताऊंगी पुत्रदा एकादशी का महत्व क्या है। बंधुओं, कहा जाता है इस व्रत को करने से संतान की प्राप्ति होती है। इस दिन श्री हरि की आराधना की जाती है। पुत्रदा एकादशी के दिन व्यक्ति को पूरे तन मन और यत्न से इस व्रत को करना चाहिए। साथ ही ऐसा भी कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति पुत्रदा एकादशी की व्रत कथा करता या सुनता है उसे स्वर्ग की प्राप्ति होती है। बंधुओं, अब मैं आपको पुत्रदा एकादशी की कथा सुनाने जा रही हूँ। बंधुओं, पौष मास के शुक्ल पक्ष की इस एकादशी का व्रत निसंतान को भी सुंदर पुत्र प्रदान करने में समर्थ है। संतान प्राप्ति और उनकी रक्षा एवं प्रगति के लिए प्रत्येक मनुष्य को यह व्रत करना चाहिए। आज के दिन सुदर्शन चक्रधारी भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। भगवान श्री कृष्ण द्वारा अब तक कहे गए वृतांत को सुनने के बाद धर्मराज युधिष्ठिर ने पूछा, हे गोविंद, अब कृपा करके बताइए कि पौष शुक्ला एकादशी का क्या नाम है, इसके व्रत की विधि क्या है, कौन से देवता की पूजा की जाती है। भगवान श्री कृष्ण ने उत्तर दिया, हे राजन, इस एकादशी का नाम पुत्रदा एकादशी है। इसमें भी नारायण भगवान की पूजा की जाती है। इस चर और अचर संसार में पुत्रदा एकादशी के व्रत के समान कोई और व्रत नहीं है। इसके पुण्य से मनुष्य तपस्वी, विद्वान और लक्ष्मीवान होता है। इसकी एक कथा सुनाता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो। भद्रावती नगरी में सुकेतु मान नाम का एक राजा राज्य करता था। उसके कोई पुत्र नहीं था। उसकी स्त्री का नाम शैव्य था। वह संतानहीन होने के कारण सदैव चिंतित रहा करती थी। पुत्रहीन राजा के पितर रो रो कर पिंड लेते थे और सोचा करते थे, इसके बाद हमको कौन पिंड देगा। राजा पुत्र न होने के कारण हर समय दुखी रहता था। उसे बंधु बांधव, धन, हाथी, घोड़े, राज्य और वैभव आदि सभी अर्थहीन प्रतीत होते थे। राजा सदैव यही विचार करता रहता कि मेरे मरने के बाद मुझको कौन पिंड दान देगा, बिना पुत्र के पितरों और देवताओं का ऋण कैसे चुकाया जाएगा।
जिस घर में पुत्र ना हो, उसमें सदैव अंधेरा रहता है। इसलिए मुझे पुत्र की उत्पत्ति के लिए प्रयत्न करना चाहिए। जिस मनुष्य ने पुत्र का मुख देखा है, वह धन्य है। उसको इस लोक में यश और परलोक में शांति मिलती है। उसके दोनों लोक सुधर जाते हैं। पूर्व जन्म के कर्म से ही इस जन्म में पुत्र धन प्राप्त होता है। राजा इसी प्रकार रात दिन सोचा करता और चिंतित रहता। राजा ने अपने शरीर को त्याग देने का विचार किया, परंतु आत्मघात को महान पाप समझकर उसने ऐसा नहीं किया। एक दिन राजा अपने घोड़े पर चढ़कर वन को चल दिया और पक्षियों व वृक्षों को देखने लगा। उसने देखा कि वन में मृग, व्याघ्र, सुअर, सिंह, बंदर आदि अपने बच्चों के साथ भ्रमण कर रहे हैं। हाथी अपने बच्चों और हथनियों के साथ घूम रहे हैं। वन में कहीं गीदड़ अपने कर्कश स्वर में बोल रहे हैं, कहीं उल्लू चीख रहे हैं। वन के इन दृश्यों को देखकर राजा को अपने पुत्रहीन होने का दुख और अधिक पीड़ा देने लगा। इसी उदासी और सोच विचार में दोपहर हो गई। वह विचारने लगा, मैंने कई यज्ञ किए, ब्राह्मणों को सुंदर भोजन दान देकर तृप्त किया, फिर भी यह दुख मुझे क्यों प्राप्त हुआ है? प्यास के मारे अत्यंत दुखी राजा पानी की तलाश में इधर उधर फिरने लगा। थोड़ी दूर पर राजा ने एक सरोवर देखा। उस सरोवर में कमल खिल रहे थे तथा सारस, हंस, मगरमच्छ आदि विहार कर रहे थे। सरोवर के चारों तरफ़ मुनियों के आश्रम थे। उस समय राजा के दाहिने अंग फड़कने लगे। राजा शुभ शगुन समझकर घोड़े से उतरकर मुनियों को दंडवत करके उनके सामने बैठ गया। राजा को देखकर मुनियों ने कहा, राजन, हम तुमसे अत्यंत प्रसन्न हैं। तुम इस जगह पर कैसे आए सो कहो। इस पर राजा ने मुनियों से उसका परिचय पूछा और फिर व्यथा कही। मुनि बोले, हे राजन, पुत्र की इच्छा करने वाले को उत्तम संतान देने वाली पुत्रदा एकादशी है। हम लोग विश्वदेव हैं, इस सरोवर में स्नान करने आए हैं। इस पर राजा बोला, हे मुनीश्वर, यदि आप मुझ पर कृपा करो और मुझ पर प्रसन्न हो तो एक पुत्र का वरदान दीजिए। मुनि बोले, हे राजन, आज पुत्रदा एकादशी है, आप इसका व्रत करें। भगवान की कृपा से आपके अवश्य पुत्र होगा। मुनि के वचनों को सुनकर राजा ने उस दिन वही एकादशी का व्रत किया। वहीं द्वादशी को उसने व्रत का पारण किया और मुनियों को प्रणाम करके अपने महल को वापस चला गया। उसी मास रानी ने गर्भ धारण किया और नौ माह के पश्चात उसके एक उत्तम पुत्र पैदा हुआ, जो बड़ा होकर अत्यंत वीर, यशस्वी और प्रजापालक चक्रवर्ती सम्राट बना। भगवान श्री कृष्ण बोले, राजन, पुत्र प्राप्ति के लिए पुत्रदा एकादशी का व्रत करना चाहिए। इस व्रत के करने वाले यशस्वी और पितृभक्त पुत्र तो पाते ही हैं। उसके महात्म का श्रवण करने मात्र से मनुष्य सुंदर संतान और मोक्ष को प्राप्त करते हैं। बोलो विष्णु भगवान की जय हो। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।